असलाम अलेकूम आद में बना रही हूँ धाई भिंडी मसाला उसके लिए मैंने इस तरीकी की भिंडी काट ली हूँ आदा किलो भिंडी ले ली थी मैं पैन रग दियू मैं इसमें तेल डाल देंगे तेल जब गरम हो जाए तो अपन भिंडी डाल देंगे सब थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे फ्राई करने के टन थोड़ा नम्मक भी डाल देंगे इसको अच्छे से मिला लेंगे इसको थोड़े ही फ्राई करेंगे ताकि इसका चिप चिपा पन खतम हो जाए अच्छे से मैं हलका फ्राई कर ली हूँ बस इसी को अब निकाल लूँगी पैन में तेल डाल देंगे जब तेल गरम हो जाए तो छोटे चमस से जीरा डाल देंगे जब जीरा तड़कने लगे में हम चौप कर लिए उसको डाल देंगे इसको भी मिला लेंगे अधरी में मैंने पॉना कब धाई ले ली हूँ धन्या पॉडर डाल दूगी आदा चमच हल्दी पॉडर तेस के अकोटिंग मिल्ची डाल देंगे मैं डेर चमच डाल दूगी आदा चमच जीरा पॉडर यह सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे कांदा अच्छे से थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो गया जादा नहीं करना है पस इतना ही मैं एक चमच बेसन डाल दूगी तो भी अच्छे से भून लेंगे ताके है ना बहुत टेस्टी लगता है बेसन डालने से ग्रेवी भी अच्छी रहती है इसकी बेसन डाल के भी अच्छे से मैं भून ली हूँ अच्छे से इसकी सोंदी सोंदी खुसबू आने लगी है अब इसी में मैं अध्रक लसन का पेस डाल दूँगे एक चमच इसको भी मिक्स कर लेंगे अध्रेक लेस्टन का पेश दलकी भी अच्छे से मिक्स कर ली हूँ मैं टमाटर ले थी दो इसको चौप कर ली हूँ इसको भी अच्छे से मिला लेंगे इसे में हम नम्मक डाल देंगे सौधनुसाल भिंडी में भी फ्राई होने की टाम दालेते हैं वो ध्यान रखके नम्मक डालके भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह जो धई पेस मसाला है सब उसमें डाल देंगे ताकि सब अपना एक साथ में अच्छे से भूच जाए सब पेस भी दालके अच्छे से मिक्स कर लेंगे आज को सिलो रखेंगे ध़ई डालेंगे जब धकन ठाती रख देंगे 2-5 मियाट इसको अच्छे से मसाला भुनने तक का इसको छोड़ देंगे ताकि तमाठर माठर अपना सब अच्छे से कल जाए धक्कन खोल के देख लेंगे मसाला अच्छे से इकम भुन गया है तेल अपना हो सेपरेट हो गया है इसमें हम आधा चमच गरम मसाला डाल देंगे गरम मसाला डाल के भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे गरम मसाला डाल के भी अच्छे से मैंने मिक्स कर ली इसी में फ्राई क्रीव भी भिंडी डाल दूँगी मैं भिंडी भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे में हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि भिंडी भी भी अच्छे से मसाले में मिल जाए और गल भी जाए पानी डालके भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब मैं मसाला भिंडी भी डालके अच्छे से मिक्स कर ली हूँ पानी मसाला डालके अच्छे से मैंने मिक्स कर के लिए सिल्क मेडिया माच पे पांच मिनट हो गया है धक्कन खोलके देख लेंगे एक बाद चम्मचे ला लेंगे, देख सकते हैं, माशालला किती अच्छी भिंडी बनी है, ग्रेवी भी इसकी, इसी में हम एक चम्मच फ्रेश क्रीम डाल देंगे, फ्रेश क्रीम डालने से ना इन हैंस हो जाता है, बहुत टेस्टी लगता है, स्कोबी डालके अच्छे से फ् अब इसी को हम सर्फ कर लेंगे मैं सर्फ कर लूगा प्लेट में डाल दूगी इसी हम डाल देंगे इसको बाजी को कि मैंने सर्फ कर ली हो ने डेख सकते हैं कितना अच्छी दिक्षीड,Sc लिए देख सकते हैं माशाला कितनी अच्छी दिख रही है इसी में हम कोत्मी डाल देंगे कोत्मी डाल के हो गए थोड़ी से फ्रेश क्रीम डाल देंगे ताके दिखने में भी अच्छी दिखे यह फ्रेश क्रीम भी डाल के मैंने सर्प कर लिए हूँ अब इसी पे हम रोटी रख ल बिंडी मसाला बनके तयार है इदम तेश्टी और मज़ेदार इदम इसको पराथे के साथ में खाईए रोटी के साथ में खाईए बहुत तेश्टी और बहुत मज़ेदार लगता है अगर इस तरीके का बनाएंगे तो अब मैं आप लोग को खा के बटाती हूँ मसाला बिंडी में लेंगे अपको लोग मसाला बिंडी है जो द्धाई को अच्छे से लगए देख सकते हैं माशाला कितनी अच्छी बनी अपनी दीजे आप लोग भी खाईए मैं आप लग को खा के बताते हूँ माशाला बहुत टेस्टी और बहुत मज़ेदार बनाएं मसाला धाई भिंडी बहुत टेस्टी है और बहुत मज़ेदार बनी है अगर आपको धाई मसाला भिंडी की रेसिपी अगर अच्छी लगए हो तो प्लीज लाइक शेयर अपना ख्याल रखे दूआ में याद रखिएगा फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में